इस वीडियो में हम देखेंगे जीएसटी के बारे में, जिसे हम गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स कहते हैं। उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन हम जानेंगे, क्या है जीएसटी, आईजीएसटी किसे कहते हैं, एसजीएसटी, सीजीएसटी क्या है, अच्छे से समझेंगे। साथ ही साथ ये देखेंगे कि अभी जो जीएसटी की दरें नई लागू हुई हैं वो कौन से प्रोडक्ट पे या कौन से सर्विसेज पे कितने परसेंट जीएसटी आपका लागू हुआ है। सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ध्यान से देखिए वीडियो, ताकि आपको जीएसटी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर एग्जाम में आए तो आप आसानी से उसे आंसर कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो जीएसटी को अगर हम आसानी से समझना चाहें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो जारी प्रेजेंटेशन था उसके तहत मैं आपको समझाना चाहूँ। जैसे यहाँ पे आप देखिए तो आपको कॉर्नर में एक लोगो दिखा हुआ दिख रहा होगा जिसमें लिखा है one nation one tax and one market, मतलब एक देश एक टैक्स एक मार्केट। कहीं भी आप पूरे देश में कोई भी वस्तु खरीदेंगे आपको पूरे देश में वो एक ही कीमत पे मिलेगी। यही लक्ष्य है जीएसटी का। तो जीएसटी को आप अब समझ गए होंगे कि यहाँ पे पहले हम देखते थे कि जो टैक्सेस थे वो हर एक राज्य में अलग-अलग हुआ करते थे और राज्य के कुछ अपने टैक्स होते थे और सेंट्रल गवर्नमेंट के कुछ अपने टैक्स होते थे। जैसा कि यहाँ पे दिख रहा होगा आपको कि सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी होती थी, एक्स्ट्रा ड्यूटीज़ होती थी, सर्विस टैक्स, सरचार्ज, सेस और स्टेट के वैट अपने होते थे, परचेज टैक्स, एंटरटेनमेंट टैक्स, सब कुछ होता था। और जैसे अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें तो ये तो पूरे देश के लिए आपका सेम रहेगा, लेकिन अगर स्टेट की बात करें तो वैट देखते थे हम, हर एक राज्य का अपना अलग-अलग होता था, कहीं चौदह परसेंट होता था, कहीं अठारह परसेंट, कहीं बीस परसेंट, तो ये आपको अलग-अलग देखने को मिलता था। और इसी वैट के डिफरेंस की वजह से अगर कोई वस्तु किसी राज्य में दस रुपये की है, किसी में बारह की मिलेगी और किसी में सात की ही मिलेगी। तो वस्तुओं की जो कीमत है वो हर एक राज्य में वहाँ के टैक्स सिस्टम के हिसाब से अलग-अलग होती थी। तो इससे थोड़ा सा यहाँ पे डिफ़िकल्टी पैदा होती थी और कुछ लोगों को ऐसा लगता था कि अगर हमको सात रुपये में किसी राज्य से कोई वस्तु मिल रही है तो हम बारह रुपये में क्यों खरीदें। जैसे अगर दो पड़ोसी राज्य हैं, वहीं पे एक वस्तु बारह रुपये मिल रही है और दूसरा जो उनका पड़ोसी राज्य है अगर वो सीमा से सटे हुए हैं तो वहाँ पे सात रुपये की मिल रही, तो वो व्यक्ति उस वस्तु को बारह रुपये में खरीदने की बजाय अगर वो बॉर्डर पार करके जाए उससे सात रुपये में ही वो वस्तु मिल जाएगी, तो वहीं से वो लेना अपने लिए उचित समझेगा। ठीक है, तो बहुत सारे यहाँ पे डिफरेंसेस होते थे, अलग-अलग तरह के टैक्स होते थे जिनको हमको जानकारी रखने पड़ती थी। अगर आप एक बिजनेस चला रहे हैं तो आपको डिफरेंट तरह के टैक्सेस भरने पड़ते थे। तो ये सब झंझट से बचने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट की कोशिश थी, दो हज़ार छह से ये चल रहा था, लगभग दस ग्यारह साल हो गए हैं जीएसटी को अभी इस स्वरूप में आने में, जो अभी बिल के रूप में सामने आ रहा है और जो लागू हो चुका है कि यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या कहा कि जो भी टैक्सेस हैं सबको मिला करके केवल एक टैक्स ही बनाया जाए, जैसे यहाँ पे आपको दिखाया गया है, जिसे जीएसटी का नाम दिया जाएगा। मतलब यहाँ पे क्या होगा कि अब अगर यहाँ पे जीएसटी कर दिया गया किसी वस्तु पे 10 परसेंट, तो आप चाहे उसे उत्तर प्रदेश में खरीदें, चाहे मध्य प्रदेश में खरीदें, चाहे केरला में खरीदें, कहीं भी आप उस वस्तु को खरीदेंगे वो क्या होगा, उतने ही पैसे का मिलेगा। अगर कोई वस्तु दस रुपए की है तो यूपी में भी उतने की, एमपी में भी उतने की, केरला में भी उतने की, हर जगह सेम प्राइस पे वो वस्तु आपको मिलेगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन हो जाता है, हमारे लिए भी समझना आसान हो जाता है। और टैक्सेस को लेकर के जो इतनी प्रॉब्लम्स होती थी कि पहले भर दिया है टैक्स फिर आपको भरना है, ऐसा करना है, वैसा करना है, वो सब चीज़ें भी सॉल्व हो जाती हैं। ये तो एक सिंपल लेमैन लैंग्वेज में मैंने आपको समझाया है कि जीएसटी होता क्या है, ठीक है। और इससे क्या आपके फ़ायदे होंगे, क्या परिणाम निकलेंगे, डिटेल में इसे आपको समझना है तो आपके सामने मैं एक वीडियो रखने जा रहा हूँ। वो वीडियो जारी किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से, लगभग जब जीएसटी हमारा बिल पेश हुआ था, पारित हो गया था, उसके बाद ये वीडियो आया था। और इसमें हिंदी भाषा में ही आपको बहुत ही अच्छे से समझा रहे हैं। जो हमारे रेवेन्यू सेक्रेटरी थे हसमुख अढ़िया, उन्होंने इस वीडियो में बहुत ही अच्छे से समझाया है जीएसटी के बारे में, जीएसटी क्या है, क्यों इसे लगाया गया है, कितने टाइप्स हैं इसके, जैसे हम देखते हैं आईजीएसटी, ठीक है, सीजीएसटी क्या है, और यहाँ पे सेंट्रल और स्टेट के बीच में कितना परसेंट का बंटवारा होगा, कैसे होगा, वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएंगी। तो मैं चाहूँगा कि आप सबसे पहले वो वीडियो देखें, थोड़ा सा लंबा वीडियो है, और अगर आपको समझना है जीएसटी के बारे में डिटेल में ताकि आप हर एक प्रश्न का आंसर कर पाएँ, तो आप इस वीडियो को देखिएगा आराम से। बहुत ही लेमैन लैंग्वेज में उन्होंने समझाया है। इसके बाद वीडियो के बाद मैं आपको बताऊंगा कि अभी जो जीएसटी की नई रेट्स हैं, जो जीएसटी के नए रेट्स आए हैं सामने, हर एक वस्तु पे कितना परसेंट लग रहा है, हर एक सर्विसेज पे कितना परसेंट लग रहा है, वो मैं बताता हूँ। तो ध्यान से देखिए वीडियो, समझने का प्रयास करिए, बहुत ही अच्छा आपको समझ में आ जाएगा।
गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी जीएसटी, आज इसकी सारे देश में चर्चा है क्योंकि इससे संबंधित एक विधेयक संसद में पारित हो चुका है और कहा यह जा रहा है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से ये सबसे बड़ा टैक्स रिफॉर्म है और ये टैक्स रिफॉर्म की दिशा में मील का पत्थर साबित होगा। इसके बहुत ही सुखद दूरगामी परिणाम होंगे, देश की अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ेगी, जन सामान्य को भी इसमें लाभ होगा क्योंकि टैक्स का भार उस पर कम होगा। एक देश एक कर एक बाजार, बहुत सारे सवाल हम सभी के जहन में हैं और इन्हीं सवालों का जवाब जानने के लिए आज हमारे बीच में है डॉक्टर हसमुख अढ़िया, जो कि राजस्व सचिव हैं भारत सरकार में। तो आइए हम उनसे बात करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका डॉक्टर अढ़िया आज के इस कार्यक्रम में। सबसे पहले तो ये बताइए कि जीएसटी क्या है और ये कैसे काम करेगा।
अभी तक जो देश में वस्तुओं के ऊपर, चीज़ों के ऊपर और जो सर्विसेज है, सेवाओं के ऊपर अलग अलग प्रकार के टैक्स लगे हुए थे।
वो इतने ज़्यादा टैक्स हो गए हैं कि पता ही नहीं चल रहा है कि कौन सा टैक्स कहाँ पर लगा हुआ है। जैसे आज देश में स्टेट गवर्नमेंट में अगर देखें तो वैट है, वैल्यू एडेड टैक्स है। पुराने ज़माने में इसको सेल्स टैक्स कहते हैं, अब वैट गिना जाता है। उसके अलावा एंटरटेनमेंट टैक्स अलग है, लग्जरी टैक्स है और बहुत सारे भिन्न प्रकार के जैसे लोकल बॉडी टैक्स है, ऑक्ट्रॉय है, इस तरह के बहुत सारे अलग अलग टैक्स हैं। उसी तरह से केंद्र सरकार में भी हमारे यहाँ एक टैक्स है एक्साइज ड्यूटी, जो कि किसी माल जब प्रोड्यूस होता है और फैक्ट्री से बाहर निकलता है तब लगता है। उसके अलावा हमारे यहाँ है सर्विस टैक्स, जो कि सर्विसेज के ऊपर लगता है। फिर there is a countervailing duty, then there is an additional excise duty, there are different kinds of taxes on goods and services. तो ये सब टैक्सेस जो अलग अलग प्रकार से स्टेट और सेंट्रल लगाती है, उसको इकट्ठा करके एक ही टैक्स हर चीज़ और हर सेवा के ऊपर लगाने का ये प्रयत्न है जीएसटी के नाम पे। सो जीएसटी ये एक ऐसा सिंगल यूनिफॉर्म टैक्स है जो कि स्टेट और सेंटर एक साथ लगाएगी और जिसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे जो टैक्सेस है जो मैंने आपको नाम दिया, वो सब टैक्सेस इसके अंदर मर्ज हो जाएंगे। कुछ टैक्सेस इसके बाहर रहेंगे जो स्पेसिफिकली हमने बताया है, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी इसमें नहीं मर्ज होगा। उसी तरह से जो स्टैम्प ड्यूटी जो कि रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रॉपर्टी के ऊपर होता है वो इसमें नहीं शामिल होगा, लेकिन इसको छोड़ के बाकी सब टैक्सेस जो है इसमें मर्ज हो जाएंगे।
ये बताइए कि सीजीएसटी और एसजीएसटी और आईजीएसटी ये तीनों में क्या फ़र्क है और क्या एक आदमी को तीनों भरना पड़ेगा और इसके अलग-अलग एक्ट्स क्यों हैं?
सीजीएसटी नाम अलग है क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट को वो पैसा जाएगा, इसीलिए उसको सीजीएसटी बोलते हैं। Central GST is called CGST. दूसरा है एसजीएसटी, उसका मतलब है स्टेट जीएसटी। टैक्स एक ही है, जीएसटी आपको एक ही भरना पड़ेगा, लेकिन वो एक टैक्स जैसे कोई भी बिल आपका होता है, जैसे आप गए और आपने जूते खरीदे, तो जूते खरीदने के ऊपर जो भी मान लो उसके ऊपर बारह परसेंट जीएसटी लग रहा है, तो आपको तो बारह परसेंट ही भरना है, लेकिन उसका एक पोर्शन एसजीएसटी में जाएगा, एक पोर्शन सीजीएसटी में जाएगा। तो six percent can go to central government, six percent get to state, can go to state government. और आपने तो एक जीएसटी पे किया बारह परसेंट का, लेकिन उसका विभाजन करने के लिए नाम अलग दिए हुए S G S T and C G S T. Customer को उससे कोई लेना देना नहीं है, वो बिल की मामला है, बिल में लिखा हुआ आएगा कि टोटल टैक्स ट्वेल्व परसेंट, सी G S T छः परसेंट, एस जी एस टी छः परसेंट और बारह परसेंट आपका बिल बन जाएगा। जो आई जी एस टी है वो इंटर स्टेट जीएसटी है। जब कोई गुड्स की मूवमेंट एक स्टेट से दूसरे स्टेट में होगी तब जाके आपको S G S T C G S T नहीं भरना है, बट ये दोनों का कॉम्बिनेशन जितना है उतना आपको आई जी एस टी भरना है। तो जैसे एक स्टेट में से माल दूसरे स्टेट में गया तो वो आई जी एस टी भर के ही जा सकता है माल वो, and that I G S T will be equivalent to C G S T plus S G S T. वो दोनों मिलके जो टैक्स बनेगा उतना ही आई जी एस टी होगा। वो नाम के वास्ते उसको अलग कहते हैं, वो अलग इसलिए कहते हैं आई जी एस टी उसको कि वो फाइनल टैक्स नहीं है। आई जी एस टी एक इंट्रीम टैक्स है। आई जी एस टी का उपयोग जो आगे वाला व्यापारी है, जैसे एक व्यापारी ने गुजरात से माल महाराष्ट्र में भेजा, तो महाराष्ट्र में जो माल गया वो दूसरे व्यापारी ने खरीदा, तो उसके ऊपर उसने आई जी एस टी भर के, गुजरात में आई जी एस टी भर के फिर वो महाराष्ट्र को भेजा। अब महाराष्ट्र में अगर वो माल बेचा जाएगा तो उसके ऊपर वो व्यापारी को S G S T and C G S T दोनों भरना पड़ेगा। तो वो भरने के लिए जो आई जी एस टी उसने पे किया है गुजरात में, उसकी जो क्रेडिट मिलेगी वो उसको मिल जाएगी। उसकी जो भी टैक्स की लायबिलिटी महाराष्ट्र में होगी उसमें से जो टैक्स वो भर चुके हैं आई जी एस टी के रूप में, वो उसमें से सेट ऑफ मिल जाएगा। Which means कि आई जी एस टी फाइनल टैक्स नहीं है, आई जी एस टी सिर्फ बीच का टैक्स है जो कि अल्टीमेटली कंज्यूमर के ऊपर नहीं जाएगा, वो बीच की अरेंजमेंट है। फाइनली कंज्यूमर के ऊपर जब बिल बनेगा तो उसमें आई जी एस टी का नाम आएगा ही नहीं, उसमें तो वही लगेगा C G S T six percent या S G S T six percent या C G S T nine percent, S G S T nine percent, अठारह परसेंट या जो भी रेट डिसाइड करे सरकार। तो उस तरह से वो C G S T, S G S T का डिवीज़न है और आई जी एस टी तो इंट्रीम टैक्स है।
तो जीएसटी के अंतर्गत वस्तुओं और सेवाओं के जो क्रेडिट है उसका क्रॉस यूटिलाइजेशन हो सकता है क्या?
यस, वहीं उसका फ़ायदा है। जो जीएसटी का मेन फ़ायदा ये आज क्रॉस यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा है। आज की जो टैक्स सिस्टम है, जैसे किसी एक माल का उत्पादन हुआ, उसके ऊपर हमने एक्साइज ड्यूटी लगा दी। अब वो एक्साइज ड्यूटी भरने के बावजूद वो माल जब किसी स्टेट में जाके बेचा जाएगा तो उस स्टेट का वीएटी लगता है, वेट लगता है, और वो वेट जब भरने जाएँगे तब एक्साइज ड्यूटी की क्रेडिट नहीं मिल रही है उसको, वो इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिल रही है एक्साइज ड्यूटी, क्योंकि एक्साइज ड्यूटी सेंट्रल गवर्नमेंट का स्टेट टैक्स है और वेट जो है वो स्टेट गवर्नमेंट का है। सो दोनों का जो क्रॉस यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा है, उसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए जीएसटी नाम का एक सिंगल टैक्स बनाया जा रहा है कि अगर किसी एक ही माल के ऊपर आपने पहले वाले स्टेज में कोई भी टैक्स भरा है जीएसटी, तो उसके बाद दोबारा उसका जब रीसेल होगा तो उसके ऊपर उसकी इनपुट टैक्स क्रेडिट आपको मिलेगी और आपकी टोटल लायबिलिटी में घटावा होगा।
बहुत बड़ी बड़ी बातें हम लोग कर रहे हैं, लेकिन मान लीजिए कि मैं एक छोटे कारोबारी हूँ, मेरा एक ब्यूटी पार्लर है और मैं एक लाख रुपए महीना कमाती हूँ, या कोई मिस्त्री है, तो क्या उसे भी इन सब झंझट में पड़ना होगा, उसे भी ये सब टैक्स देना होगा? उसके बारे में आप कुछ बताइए, क्योंकि बहुत सारी बातें इस तरह की उठ रही हैं।
देखिए, ऐसा है, कि जीएसटी की लायबिलिटी ट्रेडर के ऊपर आती है, जो फाइनल रिटेल में जो माल बेचता है या जो डिपार्टमेंटल स्टोर में लोग माल बेचते हैं, जो फाइनल कंजम्पशन स्टेज पे आएगा और उससे पहले वाले लोगों ने जो भरा है उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा। तो लेकिन इसमें जो छोटे कारोबारी वाले लोग हैं उनके लिए एक एग्जम्पशन लिमिट है। वो एग्जम्पशन लिमिट शायद 25 लाख तक फिक्स होगी। अभी स्टेट और सेंटर के बीच में इसके बारे में एक गहन चर्चा चल रही है कि कितना रखना चाहिए। तो मोर और लेस एक अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि या 20 या 25 लाख तक की लिमिट होगी। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप कोई छोटे व्यवसायी है और आपका सालाना एक साल का टर्नओवर, टर्नओवर मीन्स टोटल आपकी जो इनकम है उस सर्विस में से या उस मैन्युफैक्चरिंग में से या उस व्यापार से, अगर टोटल टर्नओवर आपका 25 लाख से नीचे का है तो फिर आपको ये जीएसटी भरना नहीं होगा। ऐसा एक एग्जम्पशन लिमिट उसमें डाला जाएगा।
इसमें बहुत डुअल कंट्रोल की बात हो रही है, तो ये बताइए कि स्टेट के लिए अलग जवाबदेही होगी और केंद्र के लिए अलग जवाबदेही होगी।
देखिए, ऐसा है कि लोग ये समझ रहे हैं कि जीएसटी में दो अथॉरिटी टैक्स करेगी, CGST central government, SGST state government. ऐसा नहीं है। जो व्यापारी है उसके लिए तो एक ही रजिस्ट्रेशन है, एक ही रिटर्न फाइल करना है और उसकी जो भी आगे की कार्रवाई होगी वो भी एक ही अथॉरिटी करेगी।
हम्म।
तो ये बात नहीं है कि दो अलग-अलग अथॉरिटी है, दो अलग-अलग एक्ट है, क्योंकि सीजीएसटी का एक्ट पार्लियामेंट पास करेगी, वैसा ही कॉपी डिट्टो वो एक्ट स्टेट असेंबली भी पास करेगी। तो जो पावर टू टैक्स वो दो अलग-अलग एक्ट में से हमको मिले हैं, लेकिन उसकी जो पूरी प्रोसीजर है वो यूनिफॉर्म है। एक व्यापारी दोनों अथॉरिटी में अलग-अलग रजिस्ट्रेशन नहीं करवाना है, उसको एक ही रजिस्ट्रेशन करवाना है एक स्टेज पे। उसके बाद रिटर्न भी सिंगल फाइल करना है और रिटर्न फाइल करने के बाद वो कंप्यूटर will decide कि सीजीएसटी का पोर्शन क्या है, एसजीएसटी का क्या है। उस तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट को एक हिस्सा चला जाएगा जो पैसा उसने भरा, और एक स्टेट गवर्नमेंट को चला जाएगा। तो व्यापारी के लिए ये कोई उलझन नहीं। फिर उसके बाद रिटर्न उसने फाइल किया। रिटर्न फाइल करने के बाद लोग ये समझते हैं कि फिर कल जाके राज्य के कॉमर्शियल टैक्स डिपार्टमेंट से भी नोटिस आ जाएगी और केंद्र के सर्विस टैक्स और एक्साइज डिपार्टमेंट वालों से भी आ जाएगी। ऐसा नहीं है। एक ही कोई अथॉरिटी को ये पावर दिया जाएगा कि एक व्यापारी के साथ वही एक अथॉरिटी उनके साथ डील करेगी। तो अगर आपको कोई नोटिस दी जाती है, अगर आपने रिटर्न में कोई गड़बड़ किया है, तो वो नोटिस देने का अधिकार या तो स्टेट गवर्नमेंट को दिया जाएगा या सेंट्रल को, दोनों को एक साथ ये अधिकार नहीं मिलेगा। सो आपके लिए तो सिंगल अथॉरिटी ही होगी। एज ए व्यवसायी के लिए, एक व्यापारी के लिए तो सिर्फ एक अथॉरिटी के साथ डील करने का होगा।
आपने अभी रिटर्न की बात किया, तो सबसे पहले तो ये बताइए कि रजिस्ट्रेशन किसी व्यापारी को करना है वो कैसे करेगा, भुगतान करना है तो कैसे करेगा, और रिटर्न फाइल करना है तो इसकी थोड़ी सी प्रोसीजर आप समझाइए ज़रा।
अभी देश में जिन लोगों ने वैट में रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी ले लिया हुआ है, और जिन्होंने सर्विस टैक्स का रजिस्ट्रेशन लिया हुआ है, एक्साइज का रजिस्ट्रेशन लिया हुआ है, उनको कोई नया रजिस्ट्रेशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उनका जो डेटा है वो हमारे पास है ऑलरेडी, तो हम उनको ऑटोमेटिकली जीएसटी में माइग्रेट कर देंगे। वेट का जिस जिस स्टेट में रजिस्ट्रेशन उनका हुआ है वो सब, जैसे किसी एक स्टेट में लोगों ने अपना वेट रजिस्ट्रेशन लिया है तो उनको फिर से दोबारा रजिस्ट्रेशन की प्रोसीजर नहीं करनी है because GST आ रहा है। उनका पूरा डेटा हमारे पास आ जाएगा कंप्यूटर में, जीएसटी में। वो डेटा जब माइग्रेट हो जाएगा तो उसके बाद एक शायद उनको ईमेल जाएगी या तो उनको एक पत्र जाएगा कि कुछ कुछ उनके जो डेटा है वो मिसिंग है उसमें, क्योंकि हर स्टेट में अलग अलग इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। अब हमको तो यूनिफॉर्म डेटाबेस बनाना है, तो ये संभव है कि एक पत्र उनको पहुंचेगा या ईमेल पहुंचेगी कि भाई आपको इतनी एडिशनल इन्फॉर्मेशन हमको देनी होगी आपका रजिस्ट्रेशन चालू रखने के लिए। उसके लिए एक अवधि दी जाएगी, एक समय दिया जाएगा और वो बेसिक इन्फॉर्मेशन दो तीन चीज़ें जो है वो उनसे मांग ली जाएगी और वो जब पत्र आए तो वो ऑनलाइन वो इन्फॉर्मेशन दे पाएंगे। उसके लिए उनको कोई ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं है। पूरी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया ऑनलाइन है। जो पुराने हैं उनका ऑनलाइन डेटा ऑटोमेटिक आ जाएगा और उनको एक नंबर दिया जाएगा, पासवर्ड दिया जाएगा। वो नंबर और पासवर्ड से वो अपना वेबसाइट का अपना अकाउंट खोलेंगे, अपनी सब डिटेल देख पाएंगे। उसमें एड्रेस चेंज करना है, उसमें व्यापार का प्रकार चेंज करना है, पार्टनर्स का नाम चेंज करना है, तो वो सब चीज़ ऑनलाइन कर सकते हैं, अपने आप चेंज कर सकते हैं अपने लॉगिन और पासवर्ड डाल के। वो करने के बाद उनका डेटा ठीक हो जाएगा। और जो नए वाले हैं, जो कि बिल्कुल नए तरीके से अपना बिजनेस शुरू पहली बार कर रहा है, जो अभी तक वेट में रजिस्टर्ड नहीं है, सर्विस टैक्स में भी नहीं है, एक्साइज में भी नहीं है, तो उन लोगों को अलग से रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करना पड़ेगा। सिंपल रजिस्ट्रेशन है। वो रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करने के बाद तीन दिन में अगर उनको कोई ऑब्जेक्शन नहीं आता है डिपार्टमेंट की तरफ से, तो ऑटोमेटिक मान लिया जाएगा कि उनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है और उनको एक नंबर मिल जाएगा तीन दिन में। इस तरह का एक सिंपल रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका जो पूरे महीने का जो कारोबार है, मान लो अप्रैल महीना शुरू हुआ, तो अप्रैल महीने में आपने जितने ट्रांजैक्शन किए हैं उसके ऊपर आपने जो टैक्स कलेक्ट किया लोगों से, वो टैक्स कलेक्ट करने के बाद आपको उस महीना पूरा होने के बाद नेक्स्ट मंथ में एक तारीख निश्चित होगी, शायद 20 तारीख या ऐसा कुछ, तो 20 तारीख तक में आपको वो पैसा सरकारी ट्रेजरी में जमा करा देना है। और साथ साथ आपको एक रिटर्न जो कि आपने किस किस को माल सप्लाई किया, वो रिटर्न आपको भरना पड़ेगा 10 तारीख तक महीने की, और वो सब रिटर्न फाइल करना है आपको, ऑनलाइन करना है। लेकिन मैंने जैसे पहले समझाया कि छोटे कारोबारी तो इसमें से आउट ही है, इसलिए छोटे लोगों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। 25 लाख से ऊपर वाले अगर कारोबारी होंगे तो उनको ये कंप्यूटर में करना भी बहुत आसान है।
उसके लिए अलग अलग प्रोग्राम भी अकाउंटिंग के मिल रहे हैं, बाहर सॉफ्टवेयर मिल रहे हैं, जो कि वो उसमें रिकॉर्ड रखेगा अपने ट्रांजैक्शन की, और वो सब ट्रांजैक्शन ऑटोमेटिकली एक दिन में स्विच दबाने से कंप्यूटर में अपलोड हो जाएंगे सब ट्रांजैक्शन। तो इस तरह से रिटर्न बनना है सप्लाईज का, कि आपने किस किस को सप्लाई किया उसका करना है। जो दूसरे लोगों ने सप्लाई के ट्रांजैक्शन इनपुट किया है उसके आधार पे आपका अपना परचेस के ट्रांजैक्शन ऑटोमेटिक आपके अकाउंट में आ जाएगा और फिर वो आपको अलग से करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी पंद्रह तारीख तक। फिर ये सप्लाई एंड परचेज दोनों के आधार पे आपका एक रिटर्न बन जाएगा, वो भी ऑटोमेटिक हो जाएगा बीस तारीख तक। तो बीस तारीख तक कंप्यूटर में ही आपका रिटर्न तैयार हो जाएगा और उसमें अगर आप देख सकते हैं कि मेरे रिटर्न में कोई चीज़ छूट तो नहीं गई ना, छूट गई है कोई परचेज या सेल का ट्रांजैक्शन, तो बीस तारीख तक आप उसको ठीक कर सकते हैं, उसके बाद उसको आप आगे बढ़ा सकते हैं। सो इस तरह का इलेक्ट्रॉनिक IT based system है जिसमें हर ट्रांजैक्शन की जानकारी आएगी कंप्यूटर में और ट्रांजैक्शन मैच भी हो जाएंगे। सो सही सही मात्रा में लोगों ने टैक्स भरा है कि नहीं वो हम पकड़ पाएंगे।
तो IT की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है इसमें।
इसमें IT का बहुत महत्व है, लेकिन IT इतना सिंपल बना दिया हमने कि किसी छोटे से छोटे व्यापारी को भी इसमें कोई तकलीफ नहीं होगी। एकदम सरल प्रकार का सॉफ्टवेयर है, उसको फाइल करने की विधि भी इतनी है कि अगर कोई घर में कोई एक यंग लड़का जो दसवीं पास है वो भी अगर उसको सीख ले तो वो अपने आप रिटर्न फाइल कर सकता है।
ये बताइए कि ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की बात हो रही है कि आप भारत के किसी भी कोने में हो, आपके लिए बिजनेस करना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, तो इस पर कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, ये जीएसटी जो है ना, उससे काफ़ी सुविधा बिजनेस को हो जाएगी, क्योंकि अभी जैसे एक स्टेट से दूसरे टैक्स में जब माल जा रहा है तो उसके ऊपर एक सेंट्रल सेल्स टैक्स भी लगता है और वो सेंट्रल सेल्स टैक्स जो है उसके ऊपर फिर आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिल रही है नेक्स्ट स्टेट में, तो ये सीएसटी हट जाएगा।
हम्म।
सीएसटी हट जाएगा तो बॉर्डर के ऊपर जो चेकिंग करने का एक मुँह था कि हर स्टेट चाहता है कि भाई हमारा स्टेट का माल जब बाहर जा रहा है तो अगर उसने सिर्फ सीएसटी दो परसेंट भरा है तो वो माल एक्चुअली एक्सपोर्ट होना चाहिए, तो बॉर्डर पे चेक होगा, ट्रक को खड़ी करेंगे, पूछेंगे कि भाई आपने सीएसटी भरा है तो आपका माल गया कि नहीं गया, उसका हिसाब किताब पूछेंगे, सब कागज़ पूछेंगे, तो ये सब खत्म हो जाएगा। जहाँ जहाँ ऑक्ट्रॉय है वो ऑक्ट्रॉय भी एबोलिश हो जाएगी, सो उसके लिए भी गाड़ी को रोकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो ट्रक का जो मूवमेंट है वो एकदम आसान हो जाएगा, जो दोनों स्टेट के बॉर्डर के बीच में या किसी सिटी के अंदर एंटर करने के टाइम जो चेक पोस्ट थे, वो चेक पोस्ट पे जो घंटों भर ट्रक खड़ी रहती थी वो सब कम हो जाएगी और उसके कारण जो मूवमेंट ऑफ गुड्स एकदम आसान हो जाएंगे। फिर दूसरा ये है कि क्योंकि पूरे देश में टैक्स रेट एक हो जाएगा तो फिर आपको कोई वो सोचने की ज़रूरत नहीं है कि भाई मैं एक स्टेट में फैक्ट्री डालूँ कि दूसरे स्टेट में डालूँ। आपको जहाँ मर्जी फैक्ट्री डालिए और जहाँ मर्जी माल बेचिए, हर जगह टैक्स का रेट एक है। सो जहाँ आपकी फैक्ट्री है उस स्टेट का रेट आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, और जहाँ आप माल बेचना चाहते हैं उस स्टेट का भी रेट की देखने की ज़रूरत नहीं है। तो उस हिसाब से बिजनेसमैन के लिए एक आसान हो जाएगा ये डिसीज़न लेना कि कहाँ हम बिजनेस करें, पूरा देश एक बन जाएगा इसमें।
राज्य की बात हो रही है, कहीं ना कहीं राज्यों को ये कहीं संशय ना हो कि उनके हित मारे जा रहे हैं या उनकी इनकम मारी जा रही है, तो उन्हें कैसे कंपनसेट करेंगे हम?
देखिए, उसके लिए हमने राज्यों को पूरी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में ही हमने उनको एक गारंटी दी है कि किसी भी राज्य को अगर पाँच साल तक नुकसान होगा जो अभी कमा रहे उसमें, तो उसमें हम उसको कॉम्पनसेट कर देंगे सेंट्रल गवर्नमेंट। तो इसलिए राज्य को कोई चिंता नहीं होनी चाहिए, चिंता होनी चाहिए तो सेंट्रल गवर्नमेंट को होनी चाहिए कि ये जीएसटी लागू करने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट के पास इतने रिसोर्सेज आएंगे जो कि हमारा अभी का बजट की पूर्ति कर दे, उसके अलावा हमारे पास इतने पैसे बचे कि हम स्टेट को भी कॉम्पनसेट कर सके। सो जो चिंता होनी चाहिए इस मामले में वो सेंट्रल गवर्नमेंट को होनी चाहिए, स्टेट को तो बिल्कुल निश्चिंत होकर इसमें आगे बढ़ना है।
इसमें अलग-अलग लोगों को किस तरह से फ़ायदे होंगे? आपने कारोबारियों की बात की, राज्य को क्या फ़ायदा होगा, केंद्र को क्या होगा, और सबसे बड़ी बात उपभोक्ता को क्या फ़ायदा होगा? करों की कमी की बात हम सुन रहे हैं, तो इसके बारे में कुछ रोशनी डालेंगे?
देखिए, मैंने जैसे बताया कि व्यापारियों को क्या फ़ायदा होगा कि ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस हो जाएगा। सरकार को ये फ़ायदा होगा कि जो टैक्स का इवेजन आज हो रहा है उसमें रोक लगेगी, तो ये उम्मीद की जा रही है कि इसमें कंप्लायंस बढ़िया होगा, इसलिए राज्यों की और केंद्र की आमदनी बढ़ेगी, सिर्फ टैक्स की चोरी को कम करने से, टैक्स को रेट बढ़ाने से नहीं। और कंज्यूमर को ये फ़ायदा होगा कि जैसे आज है अलग अलग प्रकार के टैक्स है और कुल मिला के तो एक चीज़ के ऊपर थर्टी थर्टी टू परसेंट तक चला जाता है टैक्स आज की तारीख में। तो जैसे अलग अलग टैक्स है, वैट है, एक्साइज ड्यूटी है, सर्विस टैक्स है, लग्जरी टैक्स, एंटरटेनमेंट टैक्स, ये सब मिला के टोटल जो इंसिडेंस ऑफ टैक्स है एक आइटम के ऊपर वो तीस परसेंट तक भी है कुछ कुछ कॉमोडिटी में। तो जब जीएसटी आएगा तो ये अलग अलग टैक्स ख़त्म हो जाएंगे और ऑन the whole हम ये उम्मीद करते हैं कि ज़्यादातर आइटम के ऊपर टैक्स का जो बर्डन है वो कम होगा।
टैक्स कलेक्शन और टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन में दक्षता आएगी, ऐसी बात सुनने में आ रही है, तो भारत सरकार इसे कैसे एडमिनिस्टर करेगी?
एक तो ये पूरा सिस्टम है आदमियों के ऊपर निर्भर करने के बदले में टेक्नोलॉजी के ऊपर डिपेंड करेगा, सो उससे डेफिनेटली सिस्टम में एक एफिशिएंसी आएगी। दूसरा कि एडमिनिस्ट्रेशन में जो ऑफिसर्स इन्वॉल्व है उनकी भी अच्छी तरह से ट्रेनिंग की जा रही है, ताकि ऐसा नहीं हो कि भाई लोगों को कोई गलत प्रकार की हैरेसमेंट हो। इसके सब नियम कानून सब अलग होंगे, तो हम स्टाफ की भी ट्रेनिंग कर रहे हैं और लोगों को समझाने के भी मॉड्यूल हमने बनाए हैं कि लोगों को प्रशासित करने के लिए भी कुछ ट्रेनिंग मॉड्यूल हम बनाएंगे, यूट्यूब में डालेंगे, सोशल मीडिया में डालेंगे, छोटे-छोटे क्लिप्स डालेंगे और जहाँ-जहाँ संभव होगा हमारे ऑफिसर्स हर सिटी में टाउन हॉल में मीटिंग करेंगे, व्यापारियों को समझाएंगे। इसके लिए भी हमने एक व्यापक अभियान का भी एक प्रबंध इसमें किया है, जो कि दिसंबर के बाद बहुत ज़ोर-ज़ोर से शुरू होगा, लोगों को समझाने का जो प्रबंध है। तो दिसंबर से लेके मार्च तक में हम पूरी जगह फैल जाएंगे और लोगों को समझाएंगे कि ये जीएसटी क्या है, आपको कैसे कंप्लाई करना है।
आयात जो राज्य से राज्य में होगा उसमें किस तरह से कर लगाया जाएगा?
अभी जब कोई माल विदेश से आता है देश के अंदर तो उसके ऊपर कस्टम ड्यूटी तो जैसे लग रहा था वैसे ही लगेगा। कस्टम ड्यूटी जीएसटी में शामिल नहीं हो रहा है, कस्टम ड्यूटी अलग है। बट कस्टम ड्यूटी के अलावा वहाँ हम लोग एक छोटा सा पोर्शन लगा रहे थे सीवीडी, जो एक्साइज ड्यूटी के बदले में लगाते हैं। जैसे मैं जूते अगर बाहर से लाता हूँ, इंपोर्ट करता हूँ, और जूते के ऊपर अगर देश में एक्साइज ड्यूटी बारह परसेंट है तो जो विदेश से माल आता है उसके ऊपर काउंटर वेलिंग ड्यूटी बारह परसेंट की लगेगी, which is to compensate for the excise duty. और स्टेट के जो टैक्स है वो अलग है यहाँ, लेकिन वो इंपोर्ट के ऊपर नहीं लग रहे थे अभी तक। कुछ केस में हम एक एसएडी के नाम पे, स्पेशल एडिशनल ड्यूटी के नाम पे स्टेट टैक्सेस के बदले में चार परसेंट ले रहे थे कुछ केस में, लेकिन पूरी तरह से स्टेट का वेट जो है वो इंपोर्ट के ऊपर नहीं लग रहा था। अब जब कोई माल आयात होगा तो उसके ऊपर आईजीएसटी लग जाएगा, जो भी आईजीएसटी का रेट होगा उस आइटम का। सो आईजीएसटी का रेट भी आइटम वाइज अलग-अलग होगा, कोई आइटम पे एटीन परसेंट होगा, कोई पे ट्वेल्व परसेंट हो सकता है, कोई पे ट्वेंटी फोर परसेंट, या जो भी उसका रेट है, जो रेट डिसाइड होगा वो जीएसटी काउंसिल जो डिसाइड करेगी, तो वो रेट के हिसाब से आईजीएसटी लग जाएगा। और वो आईजीएसटी लगने के बाद, वो इंपोर्ट होने के बाद, वो जब भी देश में बेचा जाएगा तो उसके ऊपर जो सीजीएसटी और एसजीएसटी की लायबिलिटी आएगी, उसमें से जो विदेश से माल आया तब आईजीएसटी जो लिया उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा। तो एक तरह से एक सिंगल चेन बन जाएगी और उसमें डबल टैक्सेशन नहीं होगा इंपोर्ट के ऊपर। सो उस तरह से इसमें एक सुविधा हो जाएगी।
आगे का क्या रोड मैप है, क्योंकि एक बहुत आशाओं के साथ, उम्मीदों के साथ हम इसकी ओर देख रहे हैं। ये तो सही बात है कि कहा जा रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था तेज़ी से आगे बढ़ेगी, लेकिन अगर रोड मैप के बारे में कहें तो आप क्या कहना चाहेंगे?
हम जानते हैं कि कौन-कौन से एरिया में हमको काम करना होगा, उसका एक पूरा एक्शन प्लान बना हुआ है और वो एक्शन प्लान के हिसाब से सब कुछ अभी तक तो ठीक ही चल रहा है। हमने अपने एक्शन प्लान में तीस दिन का टाइम रखा था स्टेट को रेटिफाई करने के लिए कि भाई लोकसभा ने आठ अगस्त को पास किया तो आठ सितंबर तक हमको कम से कम सोलह स्टेट का मिल जाना चाहिए रेटिफिकेशन।
और उसमें ऑलरेडी पंद्रह स्टेट का आ गया है, एक और स्टेट का सेकंड सितंबर को हो जाएगा। तो उसमें हम लोग पाँच दिन जल्दी चल रहे हैं, छः दिन जल्दी चल रहे हैं। सो अभी तक तो टाइम टेबल ठीक चल रहा है। हमको जीएसटी काउंसिल की रचना करना है, उसके लिए एक हफ्ता रखा है, वो हो जाएगा। उसके बाद जीएसटी काउंसिल में जो डिस्कशन करना है उसके लिए हमने दो महीना रखा है। वो दो महीने का टाइम भी we hope की डिस्कशन में राज्यों के साथ अच्छे से हमारे सब मसले निपट जाए दो महीने में। थोड़ा सा ओवर टाइम काम करना पड़ेगा स्टेट और सेंटर को मिलके, लेकिन दो महीने में अगर सब मसले निपट गए तो उसके बाद हम लोग फिर पार्लियामेंट में अपना बिल पास करेंगे, सी जी एस टी का, एस जी एस टी का स्टेट गवर्नमेंट पास करेगी और फिर आई जी एस टी का एक्ट भी सेंट्रल गवर्नमेंट पास करेगी। और ये तीनों एक्ट पास करने के बाद वी आर रेडी. उसके बाद IT system simultaneously चल रही है, ट्रेनिंग ऑफ ऑफिसर्स का काम साइमल्टेनियसली चल रहा है, करीब साठ हज़ार ऑफिसर्स को ट्रेन करने का काम चल रहा है। और वो सब साइमल्टेनियसली करने के बाद by February we hope to be ready completely. साथ साथ बिजनेसमैन को भी हम अपील कर रहे हैं कि भाई आप भी अपना तैयारी कीजिए, उनका जो ई आर पी सिस्टम है, I T system है, उसको जीएसटी के लिए तैयार करिए। इस तरह का हम व्यापारियों को भी विनंती अब से कर रहे हैं, जो बड़े-बड़े उद्योग गृह है उनको। और we hope कि वो लोग भी अपनी टाइम टेबल बना के ये जीएसटी के लिए मार्च एंड तक तैयार हो जाए। तो हमारी तो ये उम्मीद है कि देश में इतना बड़ा सुधार कि जिस, जिसके लिए देश ने दस साल तक राह देखा है, अब उसमें और कोई विलम्ब नहीं हो। तो केंद्र सरकार की तरफ से हमारी पूरी तैयारी है, हम कमिटेड है इस मामले में कि भाई जितना जल्दी हो सके जीएसटी को लगाना है।
एक जो आखिरी सवाल एक लेमैन की हैसियत से मेरे दिमाग में आ रहा है कि जन जागरूकता कैसे फैलाएंगे? मान लीजिए किसी को कोई इस बारे में कोई शक है या उसके कंफ्यूजन है, तो ये सब चीज़ें आप जन जागरूकता कैसे फैलाएंगे, लोगों तक कैसे पहुंचेंगे कि हम ये हैं, हम ये कर रहे हैं और आपको ऐसा नहीं करना है, कोई कंफ्यूजन की ज़रूरत नहीं है?
देखिए, इसके लिए हम IT के मॉड्यूल्स बनाएंगे, छोटे-छोटे मॉड्यूल, जिसमें क्वेश्चन आंसर के रूप में ये सब क्वेश्चन के जवाब होंगे। सो अगर कोई भी आदमी इंटरनेट सर्च करेगा तो भी उस पर मिल जाएगा। उसके अलावा IT में मान लो वो नहीं पहुंच पाता है तो हर जगह पे हम लोग मीटिंग करेंगे, छोटी-छोटी मीटिंग भी छोटे-छोटे शहरों में। फिर न्यूज़पेपर एडवर्टाइजमेंट के द्वारा भी हम इसका प्रचार करेंगे। और उसके अलावा हम एक कॉल सेंटर बनाएंगे स्टेट लेवल पे और सेंट्रल लेवल पे भी। तो हर स्टेट में एक बहुत बड़ा कॉल सेंटर होगा जिसमें ट्वेंटी फोर बाई सेवन किसी को भी कोई क्वेश्चन है जीएसटी के ऊपर तो कॉल सेंटर में फ़ोन करके पूछ पाएंगे। इस तरह का एक कॉल सेंटर बनाने का भी प्रावधान हम कर रहे हैं। और जीएसटीएन की जो हमारी IT system है उसका एक अलग कॉल सेंटर बनेगा कि किसी को अगर मान लो रिटर्न फाइल करने में दिक्कत आ रही है, किसी को समझ में नहीं आ रही है कि कौन सा बटन दबाए, तो उसके लिए भी फ़ोन करके वो कॉल सेंटर में पूछ के उसको पॉपअप कर सकते हैं।
तो अपनी बात को इसी बात से समाप्त करूं मैं ये कहते हुए कि मेरा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है, जीएसटी जो है वो उसी को चरितार्थ कर रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर हसमुख अढ़िया जी।
Thank you Manisha ji.
अभी हम बातचीत कर रहे थे डॉक्टर हसमुख अढ़िया से, जो कि राजस्व सचिव हैं भारत सरकार में। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
तो वीडियो के द्वारा आपको ये तो समझ में आ गया होगा जीएसटी क्या है, कितने टाइप्स हैं, इसका रोड मैप क्या है, सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से समझ में आ गई होंगी। यहाँ पे अब मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे समझाता हूँ कि जीएसटी कैसे काम करेगा, पहले का जो सिस्टम था हमारा क्या था, अब का सिस्टम क्या है, दोनों में क्या डिफरेंस है। तो ध्यान से देखिएगा। और यहाँ पे जो मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ केवल वो एजम्पशन बेस्ड है, उसमें कोई भी सत्यता नहीं है रेट को लेकर के, तो केवल एग्जाम्पल के तौर पर उसे समझने का प्रयास करिएगा कि दोनों सिस्टम में क्या डिफरेंस है। मैं मानता हूँ कि अगर कोई प्रोडक्ट है, मान लेता हूँ एक्स है, एक्स प्रोडक्ट है, अगर यहाँ पे मैं बात करता हूँ कि अभी तक जो हमारा टैक्स सिस्टम था, या कह लूँ प्रेजेंट टैक्स सिस्टम कहूँ, प्रेजेंट टैक्स सिस्टम मतलब जीएसटी वाला नहीं है, ठीक है, तो जो नॉन जीएसटी आ कह सकता हूँ, या प्रेजेंट तो अभी रहा ही नहीं, तो नॉन जीएसटी जो हमारा टैक्स सिस्टम था वो क्या था उसे समझने का प्रयास करते हैं। मान लेते हैं कोई प्रोडक्ट एक्स है, इसे बेचा जा रहा है कहाँ पे, लखनऊ से मान लीजिए बेचा जा रहा है कहाँ पे, कानपुर में, ठीक है, ये कानपुर में बेचा जा रहा है। कितना रुपए कीमत है इसकी, तो इसकी कीमत है एक हज़ार रुपये, एक हज़ार रुपये कीमत है। तो जब लखनऊ से इसे कानपुर में बेचा जाएगा, जो पहले नॉन जीएसटी सिस्टम था उसके तहत एक हज़ार की कीमत पे वैट कितना लगेगा, वैट मान लेते हैं लग रहा है टेन परसेंट का, तो दस परसेंट का वैट लगेगा एक हज़ार पे, तो ये कितना हो जाएगा, सौ रुपये हो जाएगा। तो कानपुर में जो ये सामान पहुंचेगा तो कितना रुपये उसको पे करना पड़ेगा, ग्यारह सौ रुपये पे करना पड़ेगा इस सामान के लिए, ठीक है। आगे यही जो प्रोडक्ट है कानपुर से बेचा जा रहा है कहाँ पे, न्यू दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली में बेचा जाता है। तो अभी ये प्रोडक्ट कितने का है, ग्यारह सौ रुपये का है। जो भी व्यक्ति इसको बेच रहा है वो अपना मार्जिन इसमें रखता है, प्रॉफिट मार्जिन एक हज़ार रुपये का रखता है, तो ये कितने का हो जाता है, इक्कीस सौ रुपये का हो जाता है। तो इक्कीस सौ का जब प्रोडक्ट न्यू दिल्ली में बेचा जाएगा तो इस पे लगे लगता था सी एस टी, मतलब सेंट्रल सेल्स टैक्स। मान लेते हैं उसकी भी जो दर थी दस परसेंट है, तो अगर दस परसेंट निकालें इक्कीस सौ का तो कितना आ जाएगा, दो सौ दस रुपये। तो ये जो व्यक्ति यहाँ पे न्यू दिल्ली वाला होगा वो कितने में खरीदेगा, उसे इक्कीस सौ रुपये तो उसकी कीमत ही है, और दो सौ दस रुपये टैक्स भी भरेगा, तो टोटल कितना हो जाएगा, तेईस सौ दस रुपये उसकी कीमत निकलेगी उसी प्रोडक्ट की, एक्स की। ओके, पहले लखनऊ से कानपुर गया तब तो वो एक ही स्टेट में था तो वैट लगा, लेकिन जब उसने स्टेट पार किया, यूपी से दिल्ली में गया तो वहाँ पे सीएसटी लगा दस परसेंट का, दो सौ दस रुपये, और ये तेईस सौ दस रुपये उसकी कीमत हो जाती है प्रोडक्ट की न्यू दिल्ली पहुँचते पहुँचते। लेकिन अगर हम बात करते हैं जीएसटी सिस्टम, तो ये कैसे काम करता है। सेम प्रोडक्ट मैं लेता हूँ एक्स, जिसकी इनिशियल कीमत कितनी है, एक हज़ार रुपये, ठीक है, एक हज़ार रुपये का ये है।
सबसे पहले वही करते हैं कि ये लखनऊ से कहाँ पे बेचा जाता है, कानपुर में। कानपुर में अगर बेचा जाता है, ये आपका एक हज़ार रुपये कीमत है, तो इस पे आपका लगेगा क्या, C S C G S T लगेगा। सी जी एस टी का मतलब आप समझ गए होंगे, मान लेते हैं पाँच परसेंट है तो कितना हो जाएगा, पचास रुपये। और इस पे क्या लगेगा, इस सेंट्रल, इस सेंट्रल का तो जीएसटी लग गया, स्टेट का भी जीएसटी यहाँ पे लगा एस जी एस टी, तो इसकी भी दर हम मान लेते हैं पाँच परसेंट है, तो ये भी कितना हो गया, पचास रुपये। तो टोटल कितना टैक्स भरना पड़ गया, सौ रुपये। बात वही हो जाती है, कानपुर में प्रोडक्ट कितने का पहुंचता है, ग्यारह सौ रुपये का उपलब्ध होगा। लेकिन यही प्रोडक्ट अगर कहाँ से बेचा जाए, कानपुर से आगे भेजा जाता है कहाँ पे, न्यू दिल्ली में, तो क्या होता है देखिए कि यहाँ पे अब प्रोडक्ट की कीमत कितनी है, ग्यारह सौ रुपये है, प्रॉफिट मार्जिन में उतना ही रखता हूँ कितना, एक हज़ार रुपये। तो अब वो व्यक्ति इक्कीस सौ रुपये में इस प्रोडक्ट को बेचेगा, आगे फॉरवर्ड करेगा न्यू दिल्ली में। तो अब पहले क्या लगता था, सीएसटी लगता था, यहाँ पे क्या लगेगा, अभी हमने देखा था कि अगर हम एक राज्य से दूसरे राज्य के अंतर्गत ट्रेड करते हैं तो वहाँ पे क्या लगता है, आईजीएसटी लगता है, ठीक है, इंटर स्टेट। तो आईजीएसटी यहाँ पे लगेगा। तो आईजीएसटी मान लेता हूं मैं कितना है, दस परसेंट ही है, तो दस परसेंट के हिसाब से कितना हो जाएगा इक्कीस सौ का, यह हो जाएगा दो सौ दस रुपये। तो यहाँ पे कीमत कितनी हो जाएगी इसकी, तेईस सौ दस रुपये। देखिए दोनों में कोई अंतर आया, कोई अंतर नहीं आया। सेम बात यहाँ भी है, सेम बात यहाँ भी है, बस टैक्सेस का डिफरेंस है कैसे लग रहा है। लेकिन यहाँ पे डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो जीएसटी सिस्टम है उसमें यह व्यवस्था की गई है कि यहाँ पे जो आपने सीजीएसटी और एसजीएसटी पे किया है इसे आप क्लेम कर सकते हैं। यहाँ पे ये सिस्टम पहले ऐसा नहीं था कि आपने वैट को क्लेम कर सकते हैं सीएसटी में, लेकिन यहाँ पे अब आपने जो पहले सीजीएसटी और एसजीएसटी पे कर दिया था उसके तहत आप आईजीएसटी में क्लेम अपना कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे जो आपने पहले सौ रुपये पे किए थे टैक्स के रूप में वो घट जाएंगे, तो टोटल आपको कितना टैक्स देना पड़ेगा, एक सौ दस रुपये। तो अब इसकी कीमत तेईस सौ दस रुपये नहीं बल्कि कितनी होगी, बाईस सौ दस रुपये में ये उपलब्ध होगा न्यू दिल्ली में। तो प्रेजेंट सिस्टम जो है जीएसटी का उसके हिसाब से देखा जाए तो वही वस्तु जो एक हज़ार रुपये से न्यू दिल्ली तक चली थी कानपुर होकर बाईस सौ दस रुपये में मिल रही है, लेकिन अगर पुराने सिस्टम को देखा जाए तो वही वस्तु तेईस सौ दस रुपये मिल रही थी, क्योंकि वहाँ पे ऐसा कोई क्लेम करने वाला सीन नहीं था। मेरे ख्याल से एक सिंपल एग्जाम्पल के तौर पे भी आपको समझ में आ गया होगा कि जीएसटी कैसे काम करता है और क्या इसका मतलब होता है और यहाँ पे क्या बेनिफिट हो सकते हैं कंज्यूमर को, ठीक है। तो ये आपको समझ में आएगा। अब हम देखते हैं कि जीएसटी के क्या-क्या स्लैब्स हैं। जैसे ये अभी हमने देखा था पाँच परसेंट और यहाँ पे दस परसेंट कर दिया, और ये वस्तु क्या थी ये मैंने डिसाइड नहीं किया था। तो अब यहाँ पे अलग-अलग वस्तुओं पे अलग-अलग टैक्स स्लैब बनाया गया है, ठीक है। वो टैक्स स्लैब क्या है, किसी वस्तु पे टैक्स लगेगा ही नहीं, किसी पे पाँच परसेंट लगेगा, किसी पे बारह, किसी पे अट्ठाईस, वो क्या है समझने का प्रयास करते हैं। अब हम देख लेते हैं कुछ यहाँ पे जो अपडेटेड जीएसटी रेट्स हैं वो क्या हैं, कहाँ पे टैक्स लग रहा है, कितना लग रहा है, वो सारी चीज़ें। तो जैसे यहाँ पे लिखा गया है कि गवर्नमेंट ने कुल 1211 आइटम्स को अलग-अलग टैक्स स्लैब में रखा है। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ कुछ ऐसी सर्विसेज और गुड्स जिनके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लग रहा है, नो टैक्स यहाँ पे लिखा गया है। वो आप देख सकते हैं। गुड्स के बारे में बात करें जैसे फ्रेश मीट हो गया, चिकन हो गया, एग्स, मिल्क, बटर, Butter milk, curd, natural honey, vegetables, flour, besan, bread, prasad, salt, bindi, sindoor, stamps, judicial paper, printed books, newspapers, bangles, handlooms, ETC. ये सारी वो वस्तुएं हैं जिन पे कोई भी टैक्स नहीं लग रहा है जीएसटी के अंतर्गत, ठीक है। और कुछ सर्विसेज भी हैं जिसके अंतर्गत कोई भी टैक्स नहीं लग रहा है, तो वो सर्विसेज कौन सी हैं? जैसे होटल या फिर आप कोई लॉज लेते हैं जिसका जो टैरिफ है वो एक हज़ार रुपये से नीचे का है, तो उस पर भी आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है, किसी भी तरह का टैक्स नहीं देना है, ठीक है। या फिर यहाँ पे क्या लिखा है, grandfathering services has been exempted under the GST. GST के अंतर्गत ये सारी सर्विसेज क्या हैं, एग्जाम्प्ट की गई हैं, मतलब इस पर कोई भी टैक्स आपको नहीं देना है। तो सबसे पहला तो ये था नो टैक्स वाले कौन से गुड्स और सर्विसेज हैं, तो इनको आप ध्यान से देखिएगा। जो ज़्यादातर कहते हैं जो जीएसटी है वो जो 18% वाला जो स्लैब है उसके अंतर्गत लाया गया है। 18% के अंदर ही ज़्यादातर वस्तुओं को कवर किया गया है, वो भी हम सब देखेंगे और देखेंगे कितने आपके यहाँ पे टैक्स स्लैब बनाए गए हैं, ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा समझने के लिए। नेक्स्ट मैं बात करूँ तो जो आपका टैक्स स्लैब है वो है पाँच परसेंट का। पाँच परसेंट यहाँ पे टैक्स कौन से गुड्स पे लग रहा है? Fish fillet, cream, skimmed milk powder, branded paneer, frozen vegetable, देखिए क्या है, frozen vegetables, coffee, tea, spices, pizza bread, rusk, sabudana, kerosene, coal, medicine, stent, life boat. इसमें आप कुछ चीज़ों को ध्यान से देखिएगा, जैसे केरोसिन, कोल, मेडिसिन, इस पे कितना लग रहा है, इस पे लग रहा है पाँच परसेंट, ठीक है। ये मतलब एग्जाम में पूछा जा सकता है, टी एंड कॉफ़ी ये या इस पे कितना लग रहा है, पाँच परसेंट लग रहा है जीएसटी, ओके। और पाँच परसेंट टैक्स सर्विसेज कौन सी हैं जिस पे लग रहा है, जैसे ट्रांसपोर्ट सर्विसेज हो गई, रेलवे, एयर ट्रांसपोर्ट या फिर स्मॉल रेस्टोरेंट वगैरह हो गए, ये सब भी आपके पाँच परसेंट वाली कैटेगरी में ही आते हैं, क्योंकि कह रहे हैं इनका मेन जो इनपुट है वो क्या है, पेट्रोलियम है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि जो टैक्स स्लैब है वो कितने का है, बारह परसेंट का है। बारह परसेंट के अंतर्गत कौन कौन सी वस्तुएं हैं, जैसे फ्रोजन मीट हो गया, मीट प्रोडक्ट्स हो गए अलग अलग, बटर हो गया, चीज़ हो गया, घी, ड्राई फ्रूट्स जो भी हैं पैक्ड फॉर्म में, animal fat, sauces, fruit juice, bhujia, नमकीन, ये सब बारह परसेंट के अंतर्गत आएंगे। आयुर्वेदिक मेडिसिन, ये ध्यान रखिएगा, आयुर्वेदिक मेडिसिन कितने में है, बारह परसेंट के टैक्स स्लैब में इनको रखा गया है। अगरबत्ती, कलरिंग बुक्स वगैरह जो भी हैं वो सब भी किस में है, बारह परसेंट में ही है। सेल फोन्स ये भी देखिए किस में है, बारह परसेंट के अंतर्गत ही इसको रखा गया है। बारह परसेंट में कौन कौन सी सर्विसेज हैं, जैसे आप नॉन एसी कोई होटल लेते हैं, एक हज़ार से ज़्यादा उसका टैरिफ होना चाहिए, या फिर बिजनेस क्लास का एयर टिकट लेते हैं, फर्टिलाइजर्स हैं या वर्क कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, वो सब किसके अंतर्गत हैं, बारह परसेंट के सर्विस टैक्स के अंतर्गत वो आएंगे। ये जो जीएसटी होगा ये बारह परसेंट उन सर्विसेज पे लगेगा जैसे नॉन एसी होटल्स हो गए, एसी नहीं नॉन एसी, और जिनकी टैरिफ क्या होगी, एक हज़ार रुपये से ज़्यादा होगी, क्योंकि एक हज़ार से कम वाले पे तो छूट है, कोई भी जीएसटी नहीं लग रहा है, ठीक है। आप बिजनेस क्लास का एयर टिकट लेते हैं तो उस पर भी आपको जीएसटी बारह परसेंट का देना पड़ेगा, ओके।
फिर हम देखते हैं कि 18 परसेंट टैक्स के अंतर्गत कौन कौन से गुड्स आते हैं। इनमें देख तो सकते हैं आप कि सबसे ज़्यादा जो गुड्स हैं, सर्विसेज हैं, वो 18 परसेंट के टैक्स स्लैब के अंतर्गत ही रखने का प्रयास किया गया है। और इसी के अंतर्गत सबसे ज़्यादा, अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कौन से टैक्स स्लैब में सबसे ज़्यादा गुड्स या सर्विसेज हैं, तो आप कहेंगे 18 परसेंट वाले के अंदर सबसे ज़्यादा गुड्स और सर्विसेज रखी गई हैं। ठीक है, इसमें देख सकते हैं पूरी लिस्ट आपको मिलेगी। इसमें कुछ चीज़ें हैं जैसे प्रिजर्व वेजिटेबल्स किसके अंतर्गत हैं, अठारह परसेंट के अंतर्गत, कैमरा, स्पीकर सीरीज आते हैं अठारह परसेंट के अंतर्गत, या फिर जैसे मिनरल वाटर है ये भी आपका अठारह परसेंट के अंतर्गत आता है, और यहाँ पे नोटबुक्स और स्टील प्रोडक्ट्स ये भी आपके अठारह परसेंट के अंतर्गत ही आते हैं। प्रिंटेड सर्किट बोर्ड्स ये सब जो होते हैं ये भी अठारह परसेंट के अंतर्गत ही आएंगे। तो कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हैं, आइसक्रीम्स वगैरह हो गए, जिनको आपको ध्यान रखना चाहिए। एग्जाम में पूछेगा तो आप, या अपने से आपको एग्जाम्पल देना होगा अठारह परसेंट गुड्स के अंतर्गत कौन कौन सी चीज़ें हैं, तो आप इन सब चीज़ों को एग्जाम्पल के तौर पर लिख सकते हैं। ये आसान है याद रखना, कैमरा, स्पीकर, वेजि प्रिजर्व वेजिटेबल्स हैं ये, ठीक है, फ्रेश वेजिटेबल्स नहीं हैं, जो प्रिजर्व करके रखी गई हैं वो वेजिटेबल्स हैं। Mineral water, notebooks, steel products, printed circuit boards, monitor, ये सब आपके अठारह परसेंट के अंतर्गत आते हैं। और सर्विसेज कौन कौन सी हैं अठारह परसेंट के अंतर्गत? एसी, वो सारे AC hotels that serve liquor, liquor का मतलब मादक पदार्थ समझ सकते हैं, कोई पेय पदार्थ जो वहाँ पे सर्व किया जाता हो। टेलीकॉम सर्विसेज भी किसके अंतर्गत हैं? अठारह परसेंट के अंतर्गत, मतलब जो हम बात करते हैं फ़ोन से, वो जो सर्विसेज हैं वो सारी किसके अंतर्गत हैं? अठारह परसेंट के अंतर्गत हैं। IT services भी अठारह परसेंट पे हैं। Branded garments and financial services जो भी हम यूज़ करते हैं, गारमेंट्स या फाइनेंशियल सर्विसेज, वो सब भी किसके अंतर्गत हैं? अठारह परसेंट के अंतर्गत ही रखी गई हैं। ठीक है, तो सर्विसेज का एग्जाम्पल आप दे सकते हैं अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो, या फिर एग्जाम में अगर ऐसे आता है भी है कि टेलीकॉम जो सर्विसेज हैं वो कितने टैक्स स्लैब के अंदर हैं, कौन से टैक्स स्लैब के अंदर हैं, तो आप बताएंगे कि अठारह परसेंट के अंतर्गत वो आती हैं। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ अट्ठाईस परसेंट के अंदर कौन-कौन सी वस्तुएं आपकी शामिल की गई हैं। इसके अंदर भी काफ़ी वस्तुएं हैं, जैसे है च्युइंगम हो गया, मोलासेस चॉकलेट वगैरह हो गया, या फिर पान मसाला, पेंट, डिओड्रेंट, शेविंग क्रीम्स, मतलब इसमें अंतर्गत जो आप लग्जरी वाली वस्तुएं हैं या फिर आप कह सकते हैं कि सौंदर्य प्रसाधन वाली वस्तुएं हैं, वो सारी वस्तुएं यहाँ पे रखी गई हैं। बड़ी बड़ी जो वस्तुएं जैसे वॉशिंग मशीन हो गया, एटीएम हो गया, वेंडिंग मशीन, वैक्यूम क्लीनर, ये सब, एयरक्राफ्ट हो गया पर्सनल यूज के लिए आपको लेना है, ऑटोमोबाइल्स वगैरह सब। अब अट्ठाईस परसेंट के अंतर्गत ऑटोमोबाइल्स वगैरह भी या मोटरसाइकिल वगैरह भी आते हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ऑटोमोबाइल्स या मोटरसाइकिल हो गया, वॉशिंग मशीन, एटीएम मशीन, ये सब भी किसके अंतर्गत हैं? अट्ठाईस परसेंट टैक्स के अंदर हैं। और जो सौंदर्य प्रसाधन की चीज़ें हैं, चीज़ें हैं जैसे आपका शैम्पू हो गया, क्रीम हो गया, ये सब किसके अंतर्गत हैं? ये सारा कुछ अट्ठाईस परसेंट के अंतर्गत ही रखा गया है। इसके अंतर्गत सर्विसेज कौन-कौन सी हैं, जैसे फाइव स्टार होटल हो गया, रेस क्लब बेटिंग हो गया, सिनेमा हो गया, ये सब किसके अंतर्गत है? अट्ठाईस परसेंट टैक्स के अंतर्गत रखा गया है। तो ये सबसे बड़ा या कह सकते हैं सबसे ज़्यादा जीएसटी का टैक्स स्लैब है। इसके बाद कोई भी टैक्स स्लैब आपका नहीं है। तो अगर हम देखें टैक्स स्लैब कितने हैं, एक है पाँच परसेंट का, एक है बारह परसेंट का, फिर है अठारह परसेंट का और फिर है अट्ठाईस परसेंट का। तो टोटल अगर देखा जाए तो ये चार टैक्स स्लैब है और इसमें एक आपका नो टैक्स वाला भी है, तो उसको भी अगर सम्मिलित कर लें तो पाँच टैक्स स्लैब है। नो टैक्स पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट। इसको आप याद रखिएगा। सबसे ज़्यादा पूछा जाए किसमें वस्तुएं हैं तो आप बताएंगे अठारह परसेंट के अंतर्गत वस्तुएं हैं, ठीक है। नो टैक्स के अंतर्गत जो डेली रूटीन की वस्तुएं हैं जैसे फ्रेश मीट वगैरह हो गया, मिल्क वगैरह हो गया, वो सारी चीज़ें यहाँ पे रखने का प्रयास किया गया है। फिर पाँच परसेंट पे आ जाते हैं, वहाँ पे हमने देखा था कौन कौन सी वस्तुएं थी, बारह परसेंट पे, अठारह परसेंट पे जो डेली रूटीन की वस्तुएं होती हैं वो होती हैं। अट्ठाईस परसेंट में हमने देखा था जो लग्जरी से रिलेटेड वस्तुएँ हैं, महंगी वस्तुएं, बड़ी वस्तुएं जो हैं वो अट्ठाईस परसेंट में हैं। फॉर एग्जांपल आप बता सकते हैं मोटरसाइकिल, ऑटोमोबाइल्स जो भी है, एयरक्राफ्ट वगैरह पर्सनल यूज के लिए, या फिर जो भी सौंदर्य प्रसाधन के सामान हैं, shaving cream, after shave, hair shampoo, dye, sunscreen, ये सारी चीज़ें किसके अंतर्गत आती हैं, अट्ठाईस परसेंट के अंतर्गत आती हैं। तो ये है पूरा टैक्स स्लैब जीएसटी का जो अभी लागू हो चुका है। ओके, और वीडियो से आप समझ ही गए होंगे कि अब इनका बंटवारा कैसे होना है। अगर राज्य सरकारों को लॉस होता है तो गवर्नमेंट ने क्या स्कीम चलाई है कि पाँच साल तक, चार साल तक वो जो भी उनको लॉस होता है उसकी भरपाई करने का यहाँ पे प्रावधान रखा गया है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप पहले ही समझ गए होंगे और जीएसटी के रेट भी आपको पता चल गए। और मेरे ख्याल से जीएसटी से रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए वो आपको मिल गई होगी। आप एग्ज़ाम आसानी से दे सकते हैं, इसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो बता सकते हैं। इससे जो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी वो उन लोगों को चाहिए होगी जो सीए वगैरह कर रहे हैं, commerce फील्ड से जो भी जुड़े हुए हैं, उनको बहुत ज़्यादा इसके बाद भी जानकारी चाहिए होगी कैसे यहाँ पे एंट्रीज वगैरह करनी होंगी, वो सारी जानकारी आपके लिए रिलेटेड नहीं होंगी। ओके, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। तो मैंने अपनी तरफ से पूरा प्रयास किया है कि आपको अलग अलग सोर्सेज से और बहुत ही अच्छे सोर्सेज से समझाने का प्रयास कर सकूं कि जीएसटी वाकई में है क्या, कैसे काम करता है, क्या कुछ यहाँ पे प्रोसीजर फॉलो किया गया है और क्या यहाँ पे अभी जो अपडेटेड यहाँ पे रेट्स हैं जीएसटी के क्या हैं, किन वस्तुओं पे कितना टैक्स लग रहा है। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो पसंद आया, या फिर अगर आपको कोई बात नहीं समझ में आई तो भी आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये बात नहीं समझ में आई कि ये ऐसा कह रहा है, इसका मतलब क्या है। ठीक है, वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी इसे जरूर शेयर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके और आपकी प्रिपरेशन और अच्छी हो सके। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहेंगी और आपकी प्रिपरेशन और से और अच्छी होती रहेगी। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.